तो इस कहानी को शेर जरूर करिएगा प्रुशन जजमाश्मी के दिन जब लोग अपने परिवारों के साथ खुशिया मना रहे थे द्रमन से राज जिमान जी एक ऐसी बंदरिया को लेके आए जिसे किसी ने बे रहमी से गोलिया मार दी थी फिर हमारी नजर उसकी चाती से चिक्के और उसके एक छोटे से बच्चेगर पड़ी वो अपनी मा को इस हालत में देकर दरा हुआ सा था लेकिन ऐसा लग रहा था जैसे वो बार बार उससे चिपक कर उसे यही बोल रहा हूँ कि मा तुझे कुछ नहीं होगा, मा तुब बच जाएगी हम उन्हें तुरंथ ही क्लिनिक ले आए क्योंकि वो हमारे पास जद्माश्ट में पर आये थे तो और्डेंस द्वारा सुझाएवे नाम यशोदा और कानहा के सिवा हमें उनके लिए कोई और नाम नहीं सुझे यशोदा को एक्जामिन करते समय हमारी टीम ये समझ गई थी कि उसके बचने की संभावना कम है उसके आंख पर मैगेट्स लग गए थे जिस वज़े से वो अपनी एक आंख खोली नहीं पारी थी एक मैगेट्स उसके पिछले हिस्से पर भी था और शरीर पर कई जगा गोलिया लगी थी ये शोदा को पालंपूर वेटनरी होस्पिटल ले जाने पर ये पता चला कि उसे लगी हुई गोलिया उससे खुदी खुरच के निकाल दी थी लेकिन अभी भी उसे कई गहरे घार थे जिससे उसे बहुत तक्लीफ हो रही थी हमारी टीम उसका एलाज नर्व टॉनिक्स अंटिबाइटिक्स और पेंगिलर से करती रही अब वो देखके तो जिस व्यक्ति ने ये शोदा को गोली मारी वो खुद कह देता कि भई हाँ चाहे हिमाचल में कानूनी तोर पे बंदरों को मानना सही है पर ये मुझसे बहुत गलत हुआ इसी तरह बहुत सी ऐसी चीज़े हैं जो कानूनी तोर पे तो सही है पर इतनी गलत कि अगर हम उन्हें देख लें तो कभी उनका सहयोग ना करें और इसी लिए बड़ी बड़ी कंपनिया इन बातों को हम से चुपाती है खेर यशोदा की रीटमेंट के दौरान काना चुप चाप अपनी मास से चिपक कर उसके ठीक होने का इंतजार करता रहा यशोदा का एक हाथ अभी भी पैरलाइस्ट है लेकिन जैसे जैसे वो ओबरॉल ठीक होने लगी है हमें इस मा बेटे के जोडी का असली रूप दिखने लगा है यशोदा फार्म की फूरूथ का खूब लुक फोटाती है और काना कभी लटक लटक कर रविंदर भिया के हाथों से खेलता है तो कभी डॉप्टर गुल्शन के साथ खूब शरारते करता है हाँ वो बात अलग है कि काना की इन शरारतों का ट्रीट्मेंट यशोदा खुदी उसे एक चमाट लगा के कर देती है आपको लगता है कि ये शोदा काना की कहानी सुनके किसी के दिल में जानरों की मदद करने का जजबा जाग सकता है तो इस कहानी को शेर जरूर करिएगा झाल